अब हम लोगों जिस दिन से शिकायत किया ना उस दिन से तोहरा कर रहे हैं और वो रोड पे से डिगी और ट्रोली कोल गे और माई से कच्रा किराते हुए आते हैं कान्य होई तो बुकलो ऐसे बूल के दाते हैं अज हम बड़ोदी आएं और जिस सेहर में ही आता है इसके आज पास यहां पर करीब रहते हैं चार्सो पांट सो परिवार रहते हैं उन परिवारों की जंसंग करीब होगी 10-25,000 के करीब इतने लोग यहां रहते हैं और जो सेहर का सारा कच्रा निकल रहा है पहले यहां था कि एक क्रेशर मसीन जो कचरे से खाद बनाने वाली लगाई जाने वाली थी चुकि वो मसीन ना लगते हुगे वो प्लांट अदूरा पड़ा है और वो उसको कम्प्लीट रहीं किया गया उसका खाविया जा आया के अड़ोस-फड़ोस की लोगों को बुगतना पड़ा रहा है क्योंकि नगरपालिका के लोग कचरा तो यहां डाल जाते हैं पर आकर नहीं देखते हैं कि यहां क्या इस्तिती हो रही है जो इसमें से जो दुगा निकल रहा है न उसकी बज़े से भी यहां कई हो तरह की बीमारिया हो रही है कुछ बच्चे जो इस्कूल जाना चाहिए वो इसमें से सारे दिन कबाड़ा बीनते रहे हैं आप जनता को परिशान थोड़ी ना करेंगे यहाँ पर जो करमचारी रहता है वो रात के समय में इसमें बच्चों को एक साथ उतरवा के कवाड़ा बिनवाता है और खुद भी करवाड़े को खरीदता है यह तीन बच्चे बो हैं जिनकी मा को शाप ने काट लिया है और वो हॉस्पिटेल में एडमेट है जिससे यहां के वासपास के लोग रह रहे हैं वो परेशान ना हो और जो त्रेसर मसीन चालू कराने की उनकी योजना है उसे भी जल्दी से लागू करें जिससे चोटी-चोटी बच्चे अपना बच्पन इस कचरे में खो रहे हैं वो उससे बच सकें मैं लक्ष्णिदार्ग इंडियान नट के लिए शूपरी मद्ध पर्देश बच्चेजदार्ग करें करें झाल झाल